चलिए आज हम बनाते हैं चने की दाल का कुछ अलग, कुछ हटके स्नैक्स जो झटपट बनकर तैयार हो जाएगा और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इसे 15 से 20 दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं। साथ ही साथ ये बहुत ही हेल्दी है। अब ये चने की दाल से मतलब बेसन से नहीं है, ये चने की दाल से बनाया हुआ है। इसे मैंने दो से तीन घंटे अच्छे से फुला दिया था। उसके बाद मैं निकाल कर एक बार अच्छे से पानी से धो लिया। उसके बाद में मिक्सर ग्राइंडर में बारीक पेस्ट बना लें। बारीक पेस्ट बनाते समय इसमें आधा चम्मच तेल भी ऐड कर दें। उसके बाद में यदि आपको ऐसा लगे कि पेस्ट अभी दरदरा है तो इसे छन्नी से छान लें। छन्नी से छानने से ये बहुत ही बारीक पेस्ट निकल जाएगा और जो दरदरा हिस्सा होगा वो बाहर निकल जाएगा। तो अब बारीक पेस्ट में हम बेकिंग पाउडर, नमक और थोड़ा सा तेल ऐड करके पाँच से दस मिनट तक लगातार चलाते रहेंगे ताकि ये पेस्ट बहुत अच्छे से फूल जाए। उसके बाद में नमकीन बनाने की जो मशीन होती है उसमें इसको ऐड करेंगे और बिल्कुल स्लो फ्लेम में इनके सेव डालेंगे और इनको ध्यान रहे, सेव को एकदम स्लो फ्लेम में सेकना है। यदि आप इनको तेज़ आंच में सेकेंगे तो ये बाहर से जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे और क्रिस्पी नहीं बनेंगे। जब ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएं, चेक करने के लिए एक किसी सेव को निकालें और उसे ठंडा होने तक रखें। उसके बाद में उसे तोड़कर देखें, यदि वह बहुत अच्छे से टूट रहा है मतलब कि सेव बनकर तैयार हो गए हैं। और ऐसे ही बाकी बने हुए पेस्ट के भी सेव निकाल लेंगे। सभी को स्लो फ्लेम में अच्छे से सेक लेंगे। यदि इन्हें यदि आप नमकीन बनाना चाहते हैं तो और भी मसाले पेस्ट के साथ ऐड कर लें। मैं इन्हें मीठा बना रही थी। मैंने एक पैन में गुड़ लिया, उसमें थोड़ा सा पानी डालकर बहुत अच्छे से गुड़ को पका लिया। जब गुड़ ठंडे पानी में डालने पर अच्छे से टूटने लगे, हाथों में चिपके नहीं, उसके बाद में मैंने इसमें सेव ऐड करे, बहुत अच्छे से मिक्स किया और ठंडा होने के लिए छोड़ दिया। ये लीजिए, हमारे बेसन sevpaag बनकर तैयार है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार हुए थे। तो आप भी इन्हें बनाकर ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.